आज हम ChatGPT की मदद से एक ऐप क्रिएट करना सीखेंगे, वो भी बिना किसी टेक्निकल नॉलेज के। पहले इतना सब बिल्कुल ही पॉसिबल नहीं था, लेकिन आज हम हमारे आइडियाज़ को रियल में कन्वर्ट कर सकते हैं। ChatGPT हमको स्टेप बाय स्टेप तरीके से बता सकता है हम किस तरीके से कोई सा भी ऐप क्रिएट कर सकते हैं। इसलिए आज हम ChatGPT को यूज़ करके हमारे लिए एक to do list app create करेंगे। और टू डू लिस्ट को क्रिएट करने के लिए हम एक प्रॉम्प्ट लिखेंगे ChatGPT में। उस प्रॉम्प्ट को मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिख दूंगा, आप उसको कॉपी करके पेस्ट कर सकते हैं।
अब ChatGPT को हम ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद हम यहाँ पर ये प्रॉम्प्ट लिखेंगे। प्रॉम्प्ट में हम लिखेंगे I want to create a modular to do list app with separate files index.html, style.css and script.js. The app should be responsive and user friendly. इसको लिखने के बाद हम इसको एंटर करेंगे। अब आप स्क्रीन में देख सकते हैं इसने मेरे को तीनों अलग अलग फाइल क्रिएट करके दे दिया है।
इतना सब करने के बाद हम इन कोड्स को कॉपी करके उनको चेक करेंगे वो सही तरीके से काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। और चेक करने के लिए हम कोड पेन साइट पर जाएंगे।
अब यहाँ से मैं इन कोड्स को कॉपी करूंगा और इनको चेक करूंगा ये कोड सही है या नहीं है। तो सबसे पहले मैं पहला वाला कोड कॉपी करूंगा। अभी मैं ये index.html वाला कोड कॉपी कर रहा हूँ। कॉपी करने के बाद मैं कोड पेन को ओपन कर लूंगा। कोड पेन में जाने के बाद मैं यहाँ पर इसको पेस्ट कर दूंगा। अब मैंने इसको HTML सेक्शन में पेस्ट कर दिया। अब मैं वहां से CSS फाइल को कॉपी करूंगा। अब मैं स्टाइल डॉट सी एस एस वाले फाइल को कॉपी करूंगा। कॉपी करने के बाद यहाँ पर मैं वापस से CSS वाले सेक्शन में इसको पेस्ट कर दूंगा। अब आप देखना जैसे ही आप यहाँ पर कुछ भी कोड पेस्ट कर रहे हो तो नीचे यहाँ पर ऑटोमेटिक अपडेट हो रहा है। अब यहाँ पर JS वाली फाइल बची हुई है। JS वाली फाइल को भी हम कॉपी करेंगे। ये स्क्रिप्ट डॉट जे एस फाइल है, यहाँ से मैं इसको कॉपी करूंगा। कॉपी करने के बाद दोबारा मैं कोड पेन में जाऊंगा और यहाँ पर पेस्ट कर दूंगा। तो ये हमारी फाइल यहाँ पर क्रिएट हो चुकी है। अब इसको हम टेस्ट करते हैं। यहाँ पर मैं टास्क वन लिख दूंगा। टास्क वन लिख के मैं यहाँ पर ऐड कर दूंगा। तो ये अब काम कर रहा है सही तरीके से। अगर हमको कोई टास्क कैंसिल करना है तो यहाँ पर हम क्लिक कर देंगे तो ये टास्क वन फिनिश हो चुका है। अगर हमने सेकंड टास्क भी फिनिश कर लिया तो हम यहाँ पर दोबारा क्लिक करेंगे तो ये टास्क टू भी यहाँ पर फिनिश हो चुका है। तो हमारा कोड बिल्कुल सही है। अब लेकिन मेरे को इसके पीछे का ये बैकग्राउंड लुक पसंद नहीं आ रहा है, तो इसलिए मैं इसको चेंज करना चाहता हूँ। तो चेंज करने के लिए मैं यहाँ पर जाऊँगा CSS सेक्शन में। CSS सेक्शन में जाने के बाद मैं यहाँ पर बैकग्राउंड के कलर को चेंज करूंगा। अभी यहाँ पर बैकग्राउंड कलर ये दे रखा है, इसको चेंज करके मैं यहाँ पर थोड़ा सा ब्लू या ग्रे कलर ले लूंगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर डॉट कंटेनर का एक यहाँ पर सेक्शन आ रहा है। डॉट कंटेनर के सेक्शन में जाएंगे और यहाँ पर जो एफ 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 कोड दे रखा है इसको हम चेंज कर देंगे। चेंज करके मैं लिख दूंगा hash D three D three. इतना सब करने के बाद आप जैसे ही यहाँ पर देखेंगे यहाँ पर कलर चेंज हो चुका है। अगर आपको इधर का कलर चेंज करना है तो इधर के कलर को चेंज करने के लिए आप ऊपर वाले यहाँ पर बैकग्राउंड कलर को चेंज कर सकते हैं। अब मुझे इस वाले सेक्शन में एक बटन ऐड करना है जो जिसको मैं क्लिक करते ही ये सारे टास्क यहाँ पर डिलीट हो जाए। तो वापस से मैं ChatGPT पे जाऊंगा और यहाँ पर टाइप करूंगा, मैं टाइप करूंगा add a clear all task button and regenerate the code. अब हम इस कोड को कॉपी करेंगे और कोड पेन में पेस्ट करेंगे।
इसी तरीके से हम दूसरा कोड भी कॉपी करेंगे। अब लास्ट जो कोड बचा है वो जेएस कोड है, उसको भी कॉपी कर लेते हैं। कॉपी करने के बाद हम इसको यहाँ पर पेस्ट कर देंगे। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर ये रिफ्रेश हो रहा है। रिफ्रेश होने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर बटन ऐड हो चुका है। अब हम इसको ट्राई कर लेते हैं किस तरीके से काम कर रहा है। तो मैं यहाँ पर पहले लिख देता हूँ टास्क वन और मैं ऐड कर दिया। अब मैं टास्क टू ऐड कर देता हूँ। तो इसने टास्क वन और टास्क टू को ऐड कर दिया है। अब मैं क्लियर ऑल टास्क वाले बटन को चेक करूंगा तो ये सही तरीके से काम कर रहा है।
कोड को चेक करने के बाद हम एक फोल्डर क्रिएट करेंगे और उस फोल्डर में हम इन कोड को पेस्ट करेंगे। पेस्ट करने के बाद हम इन कोड को जिप फाइल में कन्वर्ट करेंगे।
इतना सब करने के बाद जितने भी कोड हमने यहाँ पर पेस्ट किए हैं उनको हम नया फोल्डर क्रिएट करके उसमें सेव करेंगे। सेव करने के लिए मैं सबसे पहले एक नया फोल्डर क्रिएट कर लूँगा। फोल्डर क्रिएट करने के बाद मैं यहाँ पर नोटपैड में जाऊँगा। अब मैं कोड को यहाँ पर पेस्ट करूँगा, इसलिए मैं दोबारा से कोड पेन में चला जाता हूँ। सबसे पहले मैं एचटीएमएल वाला कोड कॉपी कर रहा हूँ। कॉपी करने के बाद मैं नोटपैड ओपन करूँगा, नोटपैड नोटपैड पर इसको पेस्ट करूँगा और सेव एस, फाइल का नाम मैं दे दूंगा इंडेक्स डॉट एच टी एम एल और मैं यहाँ से ऑल फाइल्स कर दूंगा। ये हमने इंडेक्स फाइल को सेव कर दिया है। अब मैं सी एस एस फाइल को कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट करूँगा। कॉपी करने के बाद मैं इसका नाम दे दूंगा मैं स्टाइल डॉट सी एस एस। यहाँ से भी मैं इसको ऑल फाइल करूंगा और सेव कर दूंगा। अब लास्ट फाइल बचा हुआ है, इसको भी मैं कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी करने के बाद मैं यहाँ पर पेस्ट करूंगा, सेव करूंगा। मैं इस यहाँ पर इसका नाम दे दूंगा स्क्रिप्ट डॉट जे एस। तो अभी तीनों कोड यहाँ पर कॉपी होके हमने सेव कर लिए हैं। अब हम उन कोड को चेक करेंगे, इसलिए मैं दोबारा उस फोल्डर में चले जाऊंगा। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर सबसे पहले जो इंडेक्स वाली फाइल थी जो हमने क्रिएट करी थी वो यहाँ पर हमने सेव कर रखी है। अब हम इंडेक्स वाली फाइल को ओपन करेंगे तो ये अभी बिल्कुल सही तरीके से काम कर रहा है। अभी हमने जो फोल्डर सेव किए हैं इसको हम जिप फाइल में कन्वर्ट करेंगे। यहाँ पर कंप्रेस टू जिप फाइल, तो ये जिप फाइल क्रिएट हो चुकी है। अब जो हमने जिप फाइल क्रिएट करी है उसको हम स्टैटिक डॉट ऐप साइट पर जाकर अपलोड करेंगे और होस्ट करेंगे। ये जिप फाइल हमने सेलेक्ट कर लिया है। फाइल को अपलोड करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर फ्री डोमेन आ चुका है। अब यहाँ पर हम अपनी ईमेल आईडी को टाइप करेंगे और यहाँ पर पासवर्ड डाल देंगे। उसके बाद हम यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। अभी हमको बोल रहा है हमें अपनी ईमेल को वेरीफाई करना पड़ेगा, इसलिए मैं यहाँ पर अपने ईमेल को पहले वेरीफाई कर लेता हूँ।
अब यहाँ पर हमारी ईमेल वेरीफाइड हो चुकी है। अब आप देख सकते हैं जो हमने पहले फाइल क्रिएट करी थी वो यहाँ पर सेव्ड है। अब इसको अगर आपको नाम चेंज करना है तो आप नाम चेंज कर सकते हैं। मैं यहाँ पर लिख देता हूँ टू डू लिस्ट ऐप। ये जो डोमेन है इसमें मैं लिख दूंगा टू डू लिस्ट। यहाँ से डोमेन नेम चेंज करने के बाद हम यहाँ पर सेव चेंजेस पर क्लिक करेंगे। ये हमको बोल रहा है wait your site will be available soon. उसके बाद हम पेजेस पर क्लिक करेंगे। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर इंडेक्स डॉट एच टी एम एल नाम से पेज क्रिएट हो चुका है। अब हम इसका प्रीव्यू चेक करेंगे। अब मैं यहाँ पर इसको क्लिक कर दूंगा तो आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरा ऐप लोड हो चुका है। अब इसको हम टेस्ट करेंगे। अब अगर मेरे को टास्क को क्लियर करना है तो मैं यहाँ से क्लियर ऑल टास्क पर क्लिक करूंगा। तो ये बिल्कुल सही तरीके से काम कर रहा है। इतना सब करने के बाद हम इस वेब ऐप को ऐप में कन्वर्ट करेंगे। यहाँ से हम इसका यूआरएल कॉपी कर लेंगे। कॉपी करने के बाद हम इस साइट पर जाएंगे, वेब इनटू ऐप पर। आप यहाँ पर यूआरएल चेक कर सकते हैं। फिर यहाँ पर जाके गेट स्टार्टेड पर क्लिक करेंगे। अगर यूआरएल कॉपी नहीं किया हो तो आप जाकर यहाँ पर यूआरएल कॉपी कर सकते हैं। यहाँ से मैं यूआरएल कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी कर कर इस जगह पर मैं यूआरएल को पेस्ट कर दूंगा। यूआरएल को पेस्ट करने के बाद यहाँ पर ये कह रहा है give your app a name. तो मैं यहाँ पर मेरे ऐप को नेम दे दूंगा टू डू लिस्ट का। नेम देने के बाद आप राइट साइड में देख सकते हैं एक्स्ट्रास वाला सेक्शन में यहाँ पर एक ऐप का आइकन आ रहा है। तो ऐप के आइकन को मैं यहाँ पर अपलोड करूंगा। मैंने यहाँ पर अपने लिए एक पहले से एक आइकन क्रिएट करके रख रखा है, मैं उसी को यहाँ पर अपलोड करूंगा। यहाँ पर आइकन सेट हो चुका है। उसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर नेक्स्ट का बटन आ रहा है, इसको क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं सेट आइकन का आ रहा है ऑप्शन। क्योंकि हमने यहाँ पर पहले से आइकन सेट कर रखा है इसलिए हम कुछ भी नहीं छेड़ेंगे। उसके बाद हम यहाँ पर मेक ऐप बटन पर क्लिक करेंगे। अब हमको यहाँ पर रजिस्टर करना पड़ेगा, इसलिए मैं यहाँ पर रजिस्टर कर लेता हूँ पहले। अब यहाँ पर हमने रजिस्टर कर लिया है। रजिस्टर करने के बाद यहाँ पर हम दोबारा मेक ऐप पर क्लिक करेंगे। अब थोड़ी देर में हमारा ये ऐप क्रिएट कर देगा और उसको हम इजीली डाउनलोड कर पाएंगे। तो यहाँ पर ऐप क्रिएट हो चुका है। अब हमको इसको डाउनलोड करना है, तो डाउनलोड करने के लिए हम यहाँ पर क्लिक करेंगे। फिर यहाँ पर डाउनलोड का ऑप्शन आ रहा है। यहाँ पर सबसे पहले डाउनलोड फ्री वाले बटन पर क्लिक करेंगे। Download all zip files. File download होने के बाद हम इसको एक्सट्रैक्ट करेंगे। इस फोल्डर को हम ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर ऐप रिलीज डॉट एपीके नाम का एक फाइल आ चुका है। यह हमारी एपीके फाइल है, इसको हमें फोन पर इंस्टॉल करना पड़ेगा। अब फोन में इसको ट्रांसफर करने के लिए आप अलग-अलग तरीके से ट्राई कर सकते हैं। या तो आप अपने हिसाब से इसको व्हाट्सएप के थ्रू ट्रांसफर कर सकते हैं। मैं इसको गूगल ड्राइव के थ्रू ट्रांसफर करूंगा, इसलिए मैं इसको ड्रैग करके अपने गूगल ड्राइव पर अपलोड कर दूंगा।
अपलोड करने के बाद मैं इस फोल्डर को अपने फ़ोन पर ओपन करूंगा और यहाँ से इसको इंस्टॉल करूंगा। अब हम ड्राइव को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद हम इस ऐप को इंस्टॉल करेंगे। अभी ये इंस्टॉलेशन में सिक्योरिटी की वजह से इंस्टॉल नहीं कर रहा है, इसलिए हम इसको जाकर सेटिंग से चेंज करेंगे और यहाँ से अलाउ परमिशन को इनेबल करेंगे। इनेबल करने के बाद हम दोबारा इंस्टॉल करेंगे। अब ऐप इंस्टॉल हो चुका है। अब हम इसको ओपन करेंगे। अब हम आइकन को क्लिक करेंगे। अब ये ऐप ओपन हो चुका है। ओपन होने के बाद आप देख सकते हैं बिल्कुल वैसा ही लेआउट आ रहा है। यहाँ पर हम अपना नया टास्क ऐड कर सकते हैं। मैं यहाँ पर टास्क वन ऐड कर देता हूँ और अब मैं दोबारा टास्क टू ऐड कर रहा हूँ। तो ये टास्क ऐड हो चुका है। अब ये क्लियर ऑल बटन को मैं चेक करूँगा तो ये बिल्कुल सही तरीके से काम कर रहा है। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से हमने कितने अच्छे तरीके से यहाँ पर एक ऐप को क्रिएट किया है और उसको यूज़ किया है। तो इसी तरीके से आप भी अपने लिए अलग-अलग तरीके से ऐप बना सकते हैं।
तो आप भी इस टेक्निक को ट्राई कीजिए और नीचे कमेंट करके मुझे बताइए आपने कौन सा ऐप क्रिएट किया है। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। और हाँ, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में।